हेलो स्टूडेंट्स, Navodaya में आपका स्वागत है। इस वीडियो के साथ ही मैं जवाहर Navodaya विद्यालय और Sainik School के लिए इंग्लिश ग्रामर का टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो मैं time to time English grammar के टॉपिक का वीडियो यहां पे डाल दूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे, जहां से आप इसे देख लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन और लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। तो चलिए इंग्लिश ग्रामर का जो सबसे पहला टॉपिक है जिसका नाम है नाउन, उसे हम डिस्कस करते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में समझा दूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले देखते हैं नाउन का फॉर्मल डेफिनेशन क्या होता है। तो फॉर्मल डेफिनेशन यहाँ है इसका, word use to denote the name of anything like a person, place, thing और quality is called a noun. Hindi में कहे तो किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के नाम को हम नाउन कहते हैं। और इसका एग्जाम्पल हो गया सिटी। तो मान लीजिए कि आप कोई सिटी ले लीजिए, पटना, मुंबई, दिल्ली। तो पटना, मुंबई, दिल्ली हो गया, वो एक नाउन हो गया। रेस्टोरेंट ले लीजिए, मान लीजिए कि ताज होटल हो गया, तो वो भी एक नाउन हो गया। लव, ये इस तरह का जो फीलिंग होता है, इमोशंस होते हैं, लव, प्राइड, एंगर, ये सब नाउन हो गया। कंपैशन, ये भी नाउन हो गया। नेक्स्ट है कि नाउन कितने प्रकार के होते हैं। तो नाउन पांच प्रकार के होते हैं। पहला हो गया proper noun, common noun, collective noun, material noun और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। हम एक एक करके सारे तरह के नाउन को डिस्कस करेंगे। और अगर आपको कहीं कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके लिए हमेशा अवेलेबल होऊंगा। जो सबसे पहला नाउन है वो है proper noun. And the formal definition of proper noun is a specific name of a place, person or a thing. The first letter of a proper noun is always represented by a capital letter. तो किसी भी जगह, आदमी या फिर वस्तु के प्रॉपर जो नाउन होता है वो किसी भी वस्तु, व्यक्ति या स्थान का नाम होता है। जैसे पटना ले लीजिए, पटना प्रॉपर नाउन हो गया एक शहर का। और पर्सन ले लीजिए, राम, श्याम, राहुल, मोहन, ये क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। और जो भी प्रॉपर नाउन होता है उसे हम क्या करते हैं, कैपिटल लेटर से लिखते हैं। और कोई कंपनी का नाम ले लीजिए, किट, एप्पल, अमेजन, फेसबुक, तो उसे जब हम फेसबुक लिखेंगे तो फेसबुक ऐसे लिखते हैं। तो जो पर्सनल प्रोनाउन हो, सॉरी पर्सनल नाउन हो गया, उसका जो पहला लेटर होता है वो कैपिटल होता है। तो ये प्रॉपर नाउन का फॉर्मल डेफिनेशन हो गया। और प्रॉपर नाउन का कुछ एग्जांपल देख लीजिए इंग्लिश में। तो किसी भी महीने या फिर दिन का नाम ये प्रॉपर नाउन होता है, जैसे जनवरी, फरवरी, अक्टूबर, नवंबर, ये सब देख लीजिए। और सारा कैपिटल लेटर्स लिखा गया पहला लेटर उसका। किसी कंपनी का नाम प्रॉपर नाउन होता है, जैसे इन्फोसिस ले लीजिए, महिंद्रा ले लीजिए, यहाँ पे मैंने फेसबुक लिखा है, आप अमेजन ले लीजिए।
ये सब क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। नेम ऑफ पीपल, जैसे ओबामा, जेम्स, आप राहुल लिख लीजिए, राहुल लिखेंगे तो देखिए ये कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। आप श्याम ले लीजिए and that starts with capital letter that is S. तो every proper noun is start with capital letter. और यहाँ देख लीजिए अगला, हाँ, name of places and, uh, capital letter से स्टार्ट हो गए मुंबई, चेन्नई। टाइटल ले लीजिए, जो सरनेम होता है, uh, सर विलियम, uh, प्रेसिडेंट ओबामा। और कोई भी बुक या फिर न्यूज़पेपर, तो कोई भी बुक या न्यूज़पेपर का जो नाम हो गया वो हो गया आपका प्रॉपर नाउन। जैसे आप दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण, प्रभात खबर या फिर Hindustan, the new New York Times या फिर कोई धर्म ग्रंथ हो गया, रामायण हो गया, गीता हो गया, बाइबल हो गया, तो ये सब जो नाम है वो प्रॉपर नाउन कहलाते हैं। और एक नोट्स है आगे, तो ये ध्यान देने वाला बात है कि there are some noun such as sun, moon, earth which seem to be the names of particular individual object but they are not proper nouns. तो ये ध्यान दीजिए कि जितनी भी सेलेस्टियल बॉडीज हो गए, जैसे हो गए सन, मून, अर्थ, ये सब सेलेस्टियल बॉडीज है, आकाशीय वस्तु है, तो ये सब प्रॉपर नाउन नहीं होते। ये लगते तो है आपको कि ये प्रॉपर नाउन है, but they are actually not proper nouns. So any celestial body does not, is not a proper noun. तो ये आपको ध्यान में रखना है। और प्रॉपर नाउन कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, ये भी आपको याद रखना है। और प्रॉपर नाउन होता क्या है कि किसी भी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के स्पेसिफिक नाम को, इफ आई से सिटी और, uh, टाउन, then city और town is not a proper noun. But if I mention any city name like Mumbai, Delhi, Ahmedabad, uh, Chennai, then Ahmedabad, Mumbai, Delhi and Chennai are proper noun of a city or a specific city. If I say person, uh, I suppose I say, uh, two persons are going, and then person is not a proper noun, but if I mention their names like, uh, Shyam and Rahul are going, then Shyam and Rahul are proper noun, right? तो आपको ये ध्यान में रखना है कि स्पेसिफिक नाम होना चाहिए और स्पेसिफिक किसी भी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के स्पेसिफिक नाउन को ही हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। एंड वो जो प्रॉपर नाउन होता है कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। और जो अगला चीज़ है जो आपको याद रखना है कि any celestial bodies like sun, moon, earth and something like that is not a proper noun. तो ये हो गया प्रॉपर नाउन का डेफिनेशन और कुछ उदाहरण। और कोई डाउट हो तो नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा। नेक्स्ट नाउन है वो है common noun, and the formal definition of common noun is common nouns are words for people, things, animals और आइडियाज़। तो कॉमन नाउन से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थिति का स्पेसिफिक का नहीं, पूरी एक होता है ना कम्युनिटी का आ, ये इंडिकेट करता है। Like if I say bank, then bank हो गया एक कॉमन नाउन हो गया। कॉमन नाउन मतलब क्या कि इसमें है ना, मतलब मैं किसी भी बैंक का स्पेसिफिक नाम नहीं ले रहा हूँ। Suppose I am saying bank, तो बैंक क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। बट अगर मैं कह रहा हूँ कि पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी, तो पंजाब नेशनल बैंक क्या हो गया, एक प्रॉपर नाउन हो गया। या फिर मैं बोल रहा हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। लेकिन अगर मैं बैंक बोल रहा हूँ तो बैंक क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। तो कॉमन नाउन से एक कम्युनिटी, समुदाय या फिर जाति का पूरा बोध होता है या फिर एक क्लास का बोध होता है। तो common noun indicates a class, community, not a suppose if I am saying any, uh, suppose I am saying actor, then I am uh, collecting the all actors. Like uh, suppose मैं बोल रहा हूँ कि से एक्टर्स, तो एक्टर्स में सारे एक्टर्स आ गए। But if I say Shahrukh Khan और सलमान खान और Akshay Kumar, then Shahrukh Khan, Akshay Kumar and Salman Khan are proper nouns. But if I am saying only actor, then it comprises all actor and actresses. But if I mention any their names, like, uh, if I say, uh, Deepika Padukone, Katrina Kaif or any other actor like Amitabh Bachchan, then this, uh, Amitabh Bachchan, Katrina Kaif and, uh, Deepika Padukone are proper nouns. But actor के कहने से क्या होता है, सारा कलेक्टिव में आ जाता है। मैं किसी पूरे जो एक्टर समुदाय हो गया या फिर वर्ग हो गया उसका बोध होता है। Suppose if I say scientist, तो साइंटिस्ट बोलते ही जितने सारे दुनिया में साइंटिस्ट है उस सभी के कलेक्शन को ही हम क्या कह रहे हैं, साइंटिस्ट कह रहे हैं। तो उसका एक वर्ग हो गया, कम्युनिटी हो गया साइंटिस्ट का। But if I say doctor A P J Abdul Kalam, then doctor A P J Abdul Kalam is a proper noun, but scientist is a common noun because we are denoting a class और वी से कि a class of common things. Suppose I say doctor, तो डॉक्टर से क्या हो गया, डॉक्टर एक कॉमन नाउन हो गया, जितने सारे डॉक्टर्स हो गए सबके लिए ये कॉमन नाउन हो गया। लेकिन अगर कोई मान लीजिए कि कोई स्पेसिफिक डॉक्टर है जिसका हम नाम मेंशन कर रहे हैं, तो वो एक प्रॉपर नाउन हो जाएगा। तो अगला कुछ उदाहरण है जो आपको याद नहीं करने, बस समझने हैं। तो अगला हो गया कि कॉमन नाउन फॉर रिलेशंस, तो फादर हो गया, डॉटर हो गया, मदर हो गया, सन हो गया, सिस्टर हो गया। नेक्स्ट है common nouns for fruits and vegetables, और ये एप्पल, ब्रोकली, ब्रिंजल, बनाना, ये सब क्या हो गए आपके कॉमन नाउन्स हो गए वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स के। तो ये आपको बस समझना है और याद नहीं करना, बस समझना है आपको। अब आगे बढ़ते हैं, तो आगे मैं आ गया ये कॉमन नाउन्स फॉर एनिमल्स। मान लीजिए कि मैं बोलता हूँ एनिमल, ठीक, तो एनिमल में हर कुछ आ जाता है, ईगल आ जाएगा, जिराफ आ जाएगा, एंट आ जाएगा, बटरफ्लाई आ जाएगा, स्नेक आ जाएगा। स्नेक में आ, अगर मैं स्नेक बोलूँ, राइट, तो स्नेक क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। बट if I से कि नागिन, एस नागिन हो गया, या फिर आ, कोई आ, ये हो गया सपोज एनाकोंडा, तो anaconda and नागिन are proper noun, but snake is a common noun. Dolphin, तो डॉल्फिन कॉमन नाउन है और डॉल्फिन में भी अलग अलग तरह की मछलियाँ होंगी, and if I mention their name then they are the proper nouns, but if I say dolphin then dolphin is a common noun. Common noun for places, मैंने बैंक का उदाहरण आपको समझाया था। पार्क मान लीजिए कोई पार्क है, पार्क, बट अगर मैं सिर्फ पार्क बोलता हूँ तो ये क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। बट अगर मैं बोलता हूँ कि Buddha Smriti park, Buddha Smriti park, there ये प्रॉपर नाउन हो गया। कोई एक और पार्क ले लीजिए, मान लीजिए कोई गांधी पार्क है कहीं, तो ये गांधी पार्क क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। But if I say only park then I am saying पूरे पार्क के कम्युनिटी या फिर क्लास के जितने भी पार्क है उसको मैं ये दे रहा हूँ, एक कॉमन नाम दे रहा हूँ। If I से स्कूल, तो स्कूल में सभी तरह के स्कूल आ जाएंगे। But I if I say D A V, तो डी ए वी क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। अगर मैं कहता हूँ जवाहर Navodaya विद्यालय, तो ये भी प्रॉपर नाउन हो गया। अगर मैं बोलता हूँ Sainik School, तो ये भी प्रॉपर नाउन हो गया। बट स्कूल के कहने से जितनी भी तरह के स्कूल है उसके एक वर्ग का आ, क्लास का हम डिनोट कर रहे हैं। And next one is common noun for things. Fan ले लीजिए, मान लीजिए मैंने बोला फ़ैन, बट अगर कोई बोलता है फ़ैन किसका हो, और कोई बजाज ले लीजिए, बोले बजाज का फ़ैन है, तो ये हो गया प्रॉपर नाउन हो गया। और कंप्यूटर ले लीजिए, कंप्यूटर हो गया कॉमन नाउन हो गया, जो कंप्यूटर को डिनोट करता है, कंप्यूटर क्लास को डिनोट करता है। एंड इस समवन से एप्पल का लैपटॉप या फिर कंप्यूटर, कोई कहता है एचपी का, and someone is saying Lenovo, then computer is a common noun, but Apple, HP and Lenovo are proper noun. तो ये डिफरेंस हो गया। सपोज कार कोई कह रहा है, then car is a common noun, but if someone is saying BMW, right, someone is saying Maruti, then car is common noun, but BMW and Maruti are proper noun. तो ये आपको ध्यान देना है कि जो कॉमन नाउन हो गया एक क्लास को डिनोट करता है, और फिर उस क्लास में अलग-अलग तरह के ऑब्जेक्ट होंगे जिन्हें हम प्रॉपर नाउन से डिनोट करते हैं। तो ये आपको प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन में डिफरेंस पता होना चाहिए।
जो अगला नाउन है वो है collective noun. And the formal definition is a collective noun is a word used to define a group of objects where objects can be people, animals, emotions, in, uh, inanimate and things, uh, concepts और other things. For example class ले लीजिए। When I say class then we assume that there are, uh, so many students are studying there. तो क्लास का नाम लेते ही हमें पता लगता है कि क्लास के अंदर बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं। बंडल, बंच, हर्ड, स्वाम, ये सब क्या हो गए कलेक्टिव नाउन के एग्जाम्पल हो गए। बंच मान लीजिए कि बंच ऑफ कीज, जब मैं बंच बोलता हूँ तो आपको लगता है कि चाबी का एक गुच्छा होगा। और ऐसे ही आप हर्ड देख लीजिए तो हर्ड का ये सब, आ, हो गए कलेक्टिव नाउन का एग्जाम्पल हो गया। मैंने कुछ नीचे कलेक्टिव नाउन का एग्जाम्पल लिख रखा है जो आप बस ध्यान में रखिएगा, याद कर सकते हैं आप उसे, आपके काम आएगा वो। लेकिन whenever we say this is a collective noun then we assume that there are too many things are in that group. If suppose I say गुलदस्ता, then गुलदस्ता सुनते ही आपके ध्यान में क्या आता है कि उसमें बहुत सारे फूल्स होंगे। जब मैं कहता हूँ इंडियन टीम है वॉन द मैच, तो इंडियन टीम, इंडियन टीम मतलब देयर आर 11 और 15 प्लेयर्स who are playing. तो एक, मैं बोल रहा हूँ टीम, लेकिन आपको पता लग रहा है कि उस टीम के अंदर बहुत सारी प्लेयर्स थे। अ, गुलदस्ता बोल रहा हूँ, गुलदस्ता से आप मान रहे हैं कि उसके अंदर बहुत सारे फूल्स थे। मैं गुच्छा बोल रहा हूँ और आपको लग, पता लग जाता है कि उसके अंदर बहुत सारी चाबियाँ थी, कीज़। क्लास बोल रहा हूँ और आपको पता चल लग रहा है उसमें कि क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट्स थे। तो any word that is denoting the collective things those are known as collective noun. और कुछ मैंने उदाहरण लिख रखे हैं जो मैं दिखा दे रहा हूँ आपको, आप इसे याद कर लीजिएगा। तो आ, जो चींटी हो गया या गिद्ध हो गए, उसके, उसका जो समूह होता है उसे हम कॉलोनी कहते हैं। एंड जो बैक्टीरिया के समूह को हम कल्चर कहते हैं। और जो बियर्स हो गया उसके कलेक्टिव नाउन को हम स्लॉथ कहते हैं, बीज को फ्लाइट कहते हैं, और कैमल्स या फिर डक्स या फिर सीप उसके कलेक्टिव नाउन को फ्लॉक कहा जाता है। बफेलो, स्वान्स और कैटल के कलेक्टिव नाउन को हम हर्ड कहते हैं। और बटरफ्लाइज के कलेक्टिव नाउन को स्वाम कहते हैं। कैटरपिलर्स के कलेक्टिव नाउन को आर्मी कहते हैं। फिश के कलेक्टिव नाउन को स्कूल कहते हैं। हॉर्सेस के कलेक्टिव नाउन को टीम कहते हैं। हालांकि टीम एक वो भी होता है जो, अ, प्लेयर्स खेलते हैं, तो उसके अभी कलेक्टिव नाउन को टीम ही कहते हैं। हॉर्सेस और लायंस के कलेक्टिव नाउन को ट्रूप कहते हैं और पैरट्स के कलेक्टिव नाउन को हम कंपनी कहते हैं। तो ये कुछ कलेक्टिव जो मोस्ट फेमस कलेक्टिव नाउन्स हैं मैंने वो लिख रखे हैं, आप इन्हें एक बार याद जरूर कर लीजिएगा।
और कलेक्टिव नाउन को अच्छे से समझ लीजिएगा। तो whenever we say anything about collective noun then we mean that there are several things or many things in that group. Suppose, uh, I have given you many examples like, uh, bunch, then we assume that there are too many keys. If we say class, then there are too many students in that group. If we say team, then we assume that there were, uh, many players. If that is a kabaddi team, then seven, there would be I think 7 players, uh, and if it is a cricket team, then there would be, uh, 11 players. तो जब भी हम कलेक्टिव नाउन को डिनोट करते हैं तो हमारा मतलब होता है उसके अंदर बहुत सारे, अ, ऑब्जेक्ट होंगे या थिंग्स होंगे। तो ये कलेक्टिव नाउन का, अ, डेफिनेशन हो गया। Uh, next noun is material noun, and official definition of material noun is the name of a thing that exists, exists only in the form of mass and cannot be counted is called a material noun. तो ऐसा नाउन जिससे हम किसी वस्तु के मास को मतलब भार को डिनोट करते हैं और वो काउंट नहीं किया जा सकता है, that can not be counted is called material noun. और a material noun is the name of a substance which can be measured और वेड, जिसको आप क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं या फिर वजन कर सकते हैं, and that noun is known as material noun. तो कुछ एग्जांपल्स है जैसे glass, iron, clay, frost, rain, snow, wheat, wine, tea, sugar. तो मान लीजिए कि मैं आपको कहता हूँ गेहूँ लेकर आने, गेहूँ, तो गेहूँ को आप गिनती नहीं कर सकते। और शुगर बोलता हूँ तो you just can't, uh, count the sugar, वो you only can measure और weight. You go to any, uh, shop and say, uh, give me 1 kg of sugar, then you are measuring that, uh, sugar in that sugar, right? और मैं चाय बोलता हूँ आपको, तो चाय आप काउंट नहीं कर सकते चाय कितना है, but, uh, you can measure that like, uh, 100 M L और समथिंग लाइक that. वाइन, uh, शराब हो गया, आप 1 लीटर हो सकता है, 600 एम एल हो सकता है, 500 एम एल हो सकता है, तो आप गिन नहीं सकते कि कितने शराब है। You only thing, uh, do, uh, you can do only thing is that, uh, you can measure और weight that thing, right? And I have given some example or classified, uh, this, uh, material noun. Uh, here is, uh, they may be placed in groups as follows. Uh, you can classify material noun as, uh, the metals. तो जितने भी metals हो गए, आयरन, लोहा, सोना, प्लेटिनम, तो वो metals में आ जाएंगे। प्रोडक्ट्स स्पोकन इन बल्क, जब आप शुगर कहते हैं, uh, टी, चाय कहते हैं, शुगर, चीनी, rice, wheat. Next is geographical bodies, mud हो गया जो कीचड़ होता है, सैंड हो गया, बालू हो गया, ग्रेनाइट, रॉक, पत्थर, ये स्टोन हो गया। नेचुरल फिनोमेना, रेन हो गया, ड्यू हो गया, cloud, frost, mist, etc. And the next one is various manufacturers like cloth that is made of many polymers.
एंड, uh, क्लॉथ हो गया, पोटास हो गया, सोप हो गया, ये बहुत सारे, uh, ये कार्बोहाइड्रेट चेन से बने हुए होते हैं, कार्बन हाइड्रोजन के चेन से बने हुए थे, रबड़ हो गया, पेंट हो गया, सेल्यूलॉइड हो गया। तो anything that can not be, uh, counted और that can only be measured और weight, that is known as material noun. ऐसे ही वस्तुएँ या फिर ऐसे नाउन्स जिनको आप मेजर कर सकते हैं और उसका वजन कर सकते हैं, काउंट नहीं कर सकते, that thing is known as material noun. अगला डेफिनेशन हमारा आ जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन का। एंड द एब्स्ट्रैक्ट नाउन का ऑफिशियल डेफिनेशन हो गया, the name given to a quality, state और action is called an abstract noun. A noun that is abstract is an aspect, concept, idea, experience, state of being, trait, quality, feeling और other entity that can not be experienced with five senses. हमारे पांच सेंसेस होते हैं, उनसे हम क्या कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो that can not be experience with five senses. और फाइव सेंसेस क्या होते हैं हमारे? आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा। और if any emotions और feeling that can not be experienced with our this five senses, आँख, eye, ear, nose, tongue and skin, then that thing is known as abstract noun, right. तो फॉर्मल डेफिनेशन याद कर लीजिएगा कि कोई भी फीलिंग्स या इमोशन जिनके हम पांच जो इंद्रिय होते हैं हमारे, आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, उससे फील नहीं कर सकते, तो उससे हम क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के मैंने कुछ क्लासिफिकेशन कर दिए हैं जिससे आपको समझने में आसानी हो। मान लीजिए कोई इमोशंस है, लव हो, आ, प्यार, आ, गुस-, ये नफरत, गुस्सा, शांति, आ, प्राउड, प्राइड, गर्व हो सकता है, सिंपैथी, सहानुभूति। आ, नेक्स्ट हो गया स्टेट्स और एट्रीब्यूट्स, तो ब्रेवरी, बहादुर, सफल, ये दर्द हो गया, सौंदर्य हो गया, कुशलता हो गया, साहस हो गया, courage. The next one is ideas, concept, ideals, तो बिलीफ्स हो गया, विश्वास, सपना हो गया, justice, truth, faith, liberty, trust, thought, information और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होंगी। आप क्या कर सकते हैं, किसी की बहादुरी को आप, ब्रेवरी को you just can't feel through your आँख, कान, नाक, जीभ एंड त्वचा, this you just can't sense with your five senses, right. And you also cannot sense someone's success or your own success by your five senses. So that is abstract noun. And next one is, uh, movements, events, uh, progress, education, relaxation, friendship, etc. You just can't measure someone's su-, education level, like, uh, किसी को कितनी नॉलेज है आप उसको आँख, कान, नाक, जीभ और त्वचा से मेजर नहीं कर सकते। You just only can feel. So that is abstract noun.
एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन का ये एक नॉर्मल सा ये है नोट है, वो ध्यान में रख लीजिएगा। Abstract forms of nouns are very common and an important part of communication. In many cases, these types of nouns are derived from an addition of a suffix or alteration in the root word. Child is a concrete noun, for example, but childhood, ये पे आपको ध्यान देना है कि जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है उसको अलग-अलग तरह से डिराइव किया जा सकता है। जैसे देख लीजिए कि चाइल्ड क्या हो गया, एक कॉन्क्रीट नाउन हो गया, या फिर चाइल्ड के ये कि कॉमन नाउन हो गया, बट चाइल्डहुड एंड एक स्टेट हो गया। सो, ये चाइल्ड क्या है, कॉमन नाउन है। चाइल्ड में कोई भी आ सकता है, लड़का आ सकता है, लड़की आ सकता है। और चाइल्डहुड, चाइल्डहुड मतलब बचपना, तो बचपना को आप you just can't feel anyone's childhood by your five senses, so it is an abstract noun. और मैंने कुछ नीचे आ, लिख रखे हैं कि किस किस तरह से आप एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना सकते हैं। तो हो सकता है कि आप किसी वर्ड के अंत में ये वर्ड जोड़ दे, ये सारे वर्ड्स जोड़ने के बाद आपको इनमें से कोई एक वर्ड हो सकता है कि जुड़ने के बाद आपको एब्स्ट्रैक्ट नाउन मिल जाए। तो मैं नीचे कुछ उदाहरण से आपको समझा दूंगा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं, और कोई डाउट हो तो नीचे आप मुझे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। देख लीजिए यहाँ पे हमने क्या किया है, abstract nouns found from adjective. ये जितने भी एडजेक्टिव है मैं उसे एब्स्ट्रैक्ट नाउन में कन्वर्ट कर रहा हूँ। तो बीटर, तो बीटर में आप देखिए N E double S add करने के बाद क्या हो गया, सफिक्स ऐड करने के बाद ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। ब्रेव कन्वर्ट हो गया ब्रेवरी में, ब्रॉड कन्वर्ट हो गया ब्रेड्थ में, डार्क हो गया डार्कनेस में, एन ई एस फिर जोड़ दिया, ग्रेट में भी N E S double S जोड़ने के बाद हाई का हाइट हो गया, ऑनेस्ट का ऑनेस्टी हो गया, इंटेलिजेंट का इंटेलिजेंस हो गया, जस्ट का जस्टिस हो गया। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, जो हमारे एडजेक्टिव हो गए उसको हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन में कन्वर्ट करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। आ, यहाँ एक नोट है वो ध्यान देने वाला है। यूथ, यंग देख लीजिए और यूथ। तो यंग क्या है, यंग था आपका एडजेक्टिव था, और यूथ क्या हो गया आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। तो एक नोट क्या है, youth may also be a common noun, a youth of seventh and a collective noun. So जब आप यूथ कहते हैं तो हो सकता है यूथ जैसे यूथ से आपका क्या होता है, कॉमन नाउन को भी डिनोट होता है। जैसे यूथ में लड़का भी हो गया, लड़की भी आ गया। और when you say youth then we see a mass of young people. तो मास हो गया मतलब एक बहुत ही ये हो गया, मतलब ग्रुप बन गया, तो वो कलेक्टिव नाउन में ही भी आपका आ जाएगा। तो आप यूथ को आप क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी मान सकते हैं, कॉमन नाउन भी मान सकते हैं और कलेक्टिव नाउन मान सकते हैं। वो सेंटेंस वाइज डिफाइंड होगा कि वो कलेक्टिव नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है या फिर कॉमन नाउन है। तो आगे बढ़ते हैं अब, और कोई डाउट हो तो नीचे ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा।
यहाँ देखिए abstract nouns found from common nouns. Common noun से एब्स्ट्रैक्ट नाउन कैसे बनाते हैं, तो एजेंट का हो गया एजेंसी, बॉन्ड का हो गया बॉन्डेज, बॉय का हो गया बॉयहुड, कैप्टन का कैप्टेंसी, चाइल्ड का चाइल्डहुड, फ्रेंड का फ्रेंडशिप, हीरो का हीरोइज्म। यहाँ पे देखिए I S में जोड़ा है, यहाँ पे एस एच आई एफ, यहाँ पे हुड जोड़ा गया है, यहाँ पे भी हुड जोड़ा गया है। तो मैंने बताया था आपको थोड़ी देर पहले कि कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनमें या फिर आ, जो सफिक्स जोड़े जाते हैं, जैसे आई ओ आई ओ एन और फिर I S M या फिर एच डबल ओ डी या फिर I T Y, तो इस इन सफिक्स से जोड़कर आप क्या करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना सकते हैं। इन्फेंट का हो गया इन्फेंसी, मैन का हो गया मैनहुड और मदर का हो गया मदरहुड। तो इस तरह से हम कॉमन नाउन का एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाते हैं और या फिर होता है आप इन्हें समझ लीजिए। आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एग्जाम में आएगा, आप उसके सेंटेंस से समझ जाएंगे कि वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है या फिर एडजेक्टिव है या फिर वो क्या है या कॉमन नाउन है। और ये हो गया वर्ब से हम कैसे बनाते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो एडवाइस का हो गया एडवाइस, एडवाइस मतलब हो गया सलाह देना और एडवाइस का मतलब हो गया सलाह। एडमिट मतलब हो गया भर्ती करना और एडमिशन हो गया भर्ती। अराइव मतलब पहुंचना, अराइवल मतलब पहुंच। एग्री मतलब सहमत होना, एग्रीमेंट मतलब सहमति। तो इस तरह से हम वर्ब्स को एब्स्ट्रैक्ट नाउन में कन्वर्ट करते हैं या फिर इस वर्ब का ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार आप नज़र दौड़ा लीजिएगा। और देखिए यहाँ पे है abstract nouns of the same form as verbs. तो ये ऐसे एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स है जो वर्ब से मिलते जुलते, जैसे वर्ब हो गया क्राई तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी क्राई। डिजायर वर्ब है तो डिजायर एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी है। फॉल वर्ब है तो फॉल एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी है। फियर अगर वर्ब है तो फियर आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी है। तो और यहाँ तक पे मैंने कुछ रिग्रेट तक कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, इसे आप ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। अब एक और तरीका है नाउन को ये डिवाइड करने का। अभी मैं हमने देखा कि नाउन के पांच तरह होते हैं और देखा प्रॉपर नाउन देखा, कॉमन नाउन देखा, कलेक्टिव नाउन देखा, मटेरियल नाउन देखा and the last one was abstract noun. और नाउन को एक और तरीके से डिवाइड किया जा सकता है and that is the countable noun and uncountable noun. तो काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है वो मैं बताने जा रहा हूँ। तो नाउन्स can be इधर काउंटेबल और अनकाउंटेबल। तो नाउन्स को या तो आप गिन सकते हैं या फिर उसको नहीं गिन सकते हैं जब हम काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स में डिवाइड करेंगे तो। तो डेफिनेशन देख लेते हैं। Countable nouns are those which can be counted. तो काउंटेबल ऐसे नाउन जिनको आप काउंट कर सकते हैं उन्हें काउंटेबल कहते हैं। और they have a ए और an before them in the singular form. तो जो काउंटेबल्स नाउन होगा उसके पहले सिंगुलर फॉर्म में ए या फिर एन वर्ड यूज किया गया होगा। अगला हो गया uncountable nouns are those which can not be counted. तो those which can not be counted are termed as uncountable nouns. और उनके पहले क्या होगा, ए या फिर एन का यूज नहीं होगा। तो जिनके पहले ए और एन का यूज होगा सिंगुलर फॉर्म में उन्हें हम काउंटेबल्स नाउन कहेंगे, और जिनके पहले ए या फिर एन का यूज नहीं होगा उन्हें हम अनकाउंटेबल्स नाउन कहेंगे। और मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपके लिए सेट कर रखे हैं तो उसे मैं समझा दे रहा आपको। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे है she has a dog and a cat और यहाँ पे अंडरलाइंड है। तो देखिए डॉग के पहले ए है तो ये हो गया हमारा काउंटेबल नाउन्स। और he has some sugar, sugar से पहले ए या फिर एन नहीं है तो ये हो गया हमारा अनकाउंटेबल नाउन्स। नेक्स्ट देखिए Albert has an elephant, elephant के पहले एन है तो यहाँ पे हो गया ये आपका countable noun. Darkness frightens mean, darkness से पहले ना ए है ना एन है तो ये हो गया आपका अनकाउंटेबल नाउन। और ये वही चीज़ है जो मैंने आपको बताया। You notice that dog and cat common nouns are countable. You can say one dog, two dogs, one cat और two cats. The words elephant and ass are also countable words. Sugar and darkness are uncountable. You cannot count one sugar, two sugar और one darkness and two darkness. So a dog and elephant, ass and cat are countable nouns and sugar, darkness are uncountable nouns. आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए क्या है, some nouns are used both as uncountable and countable. So some words may have different meaning in different sentences. I am going to explain you how. Suppose, uh, first example we have given are, uh, Alisa has grey hair. Alisa के पास भूरे बाल है और अ-, अ-, अलीसा के पास भूरे बाल है। अब उसके बाल को आप अलीसा के बाल को काउंट नहीं कर सकते। How many hairs she has in her head, you just can't count. So ये अनकाउंटेबल नाउन हो गया। But next one is, uh, there is a hair. यहाँ पे देखिए ए या फिर एन हो गया इन माई शॉप। तो जो आपका साबुन हो गया उसमें आपको क्या है, uh, I think ये एस ओ ए पी हो जाएगा या एस ओ ए पी। तो आपके साबुन में एक बाल है, you just count there is a one hair. So आप उस बाल को वहाँ पे काउंट कर सकते हैं। आप किसी के अलीसा के बाल मतलब हे, हेड में कितने, सर में कितने बाल है, you just can't count. But आपके साबुन में एक बाल है, you just count it and there is a hair, so that is a countable. तो हेयर को ही हम काउंटेबल भी और अनकाउंटेबल फॉर्म में देख रहे हैं यहाँ पे।
Next one is this statue is being made of stone. ये जो कोई मूर्ति है वो पत्थर का बना हुआ है and you just can't how many stones have been used to manufacture that statue, so that is uncountable. I have a stone in my hand, मेरे हाथ में एक पत्थर है और आप उस पत्थर को काउंट कर रहे हैं, कितने पत्थर है आपके हाथ में, तो एक, तो ये काउंटेबल हो गया। यहाँ पर हमने देख लिया कि स्टोन को हम कैसे, आ, सेंटेंस में, आ, काउंटेबल और अनकाउंटेबल की तरह यूज कर सकते हैं। Next one is there is cheese in the fridge. Fridge में पनीर है and you just can't how many chunks of fridge, uh, uh, cheese are there in the, uh, fridge. और नेक्स्ट देखिए, uh, there were dozens of cheeses, तो यहाँ पे दर्जनों चीज़ थे। Uh, there were, uh, many chunks like this of, uh, cheese and you just can't how many chunks, uh, dozens of cheeses. तो यू आप इसे काउंट कर सकते हैं सेकेंड केस में, और पहले केस में आप काउंट नहीं कर सकते। तो पहला केस हो गया अनकाउंटेबल एंड दूसरा हो गया काउंटेबल। नेक्स्ट है sound can not travel in vacuum, you just can't, uh, count how many sounds are there. जबकि दूसरे में देखिए animals make different kinds of sounds, like कुत्ता का ये भौंकना हो गया, किसी और टाइगर का देख लीजिए आप, तो आप अलग-अलग तरह के साउंड्स हो गए तो उन्हें काउंट कर सकते हैं, बट फर्स्ट केस में आप साउंड्स को काउंट नहीं कर सकते। तो पहला हो गया अनकाउंटेबल और दूसरा हो गया काउंटेबल। और नेक्स्ट है noise can make a person deaf. तो नॉइस मतलब शोरगुल, शोरगुल किसी इंसान को बहरा बना सकता है। तो यहाँ पे अब फर्स्ट केस में क्या है ना कि आप गिन नहीं सकते, तो ये अनकाउंटेबल हो गया। और नेक्स्ट में देख लीजिए there are many kinds of noises at night, रात में अलग-अलग तरह की आवाज़ें आती है और आप उस कितनी तरह की आ-, ये है शोरगुल है, आप उन्हें काउंट कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका काउंटेबल। तो इस तरह से हम, आ, नाउन को, आ, काउंटेबल और अनकाउंटेबल में डिवाइड कर सकते हैं। Sometimes it may happen if the one thing is uncountable in one sentence then it can be countable in some other sentence in others perspective. So there are some, uh, uh, nouns which can be used both as countable and uncountable, but you have to figure out which noun, uh, in which sentence is countable and or uncountable. आगे बढ़ते हैं। The following nouns can be used as both countable and uncountable. तो आप चाय को काउंटेबल में भी यूज कर सकते हैं। Uh, suppose give me a cup of tea, तो कप एक चाय का एक कप दीजिए, तो यहाँ पे आप काउंट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि टी is good, आप यहाँ पे टी को काउंट नहीं कर सकते। पेन हो गया, और कॉफ़ी हो गया, प्रोटेस्ट हो गया, शैम्पू हो गया, प्लीज़र हो गया, केक हो गया, वॉर हो गया, लैंड हो गया, सक्सेस हो गया, रेन हो गया, डिफ़िकल्ट, स्नो हो गया, toothpaste, abuse, fear, business and life. आपको ये सब याद करने की ज़रूरत नहीं, you just have to figure out in sentences. और आपको बस पता सेंटेंस दिया होगा और सेंटेंस के अनुसार आपको पता करना है काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है। वैसे मैं बता दूं कि ये जो है काउंटेबल या अनकाउंटेबल आपके एग्जाम में पूछा नहीं जा रहा, चाहे जवाहर Navodaya विद्यालय का एग्जाम हो या फिर Sainik School का एग्जाम हो, you are not going to ask it there. तो आपको बस जो ध्यान देना वही आपको जो वो था, आ, पांच नाउन थे, proper noun, common noun, collective noun, abstract noun और material nouns. You have to only understand those nouns and have to figure out those in the examination if given. तो ये था नाउन, और मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगले वीडियो में मैं क्या करूँगा, कुछ उदाहरण से आपको समझा दूंगा, कुछ क्वेश्चंस होंगे और मैं उसे प्रैक्टिस करके बता दूंगा। आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए, कोई डाउट हो तो मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर इसे ज़रूर कीजिएगा। Thank you.